नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Alphabet coaching centre में। आज तारीख है आपका 24 मार्च 2023। 24 मार्च से जो भी आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बने हैं इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आज यहाँ पर आपको पता है कि इस चैनल पर आपको daily current affairs के क्वेश्चन बताए जाते हैं और प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पर है। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका पहला आंसर हो जाएगा, पहला ऑप्शन हो जाएगा 20 मार्च, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा आपका 18 मार्च, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा आपका 21 मार्च, चौथा ऑप्शन हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 21 मार्च। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट डेज देखेंगे। 1 मार्च को आपका शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। 3 मार्च को आपका विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया जाता है। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे भी मनाया जाता है। 9 मार्च की बात करें तो विश्व किडनी दिवस मनाया जाता है। 10 मार्च को बात करें तो सी I S F का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया है। 15 मार्च की बात करें तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। 16 मार्च की बात करें तो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया जाता है। 17 मार्च की बात करें तो वर्ल्ड स्लीप डे और 18 मार्च को वैश्विक रिसाइकलिंग दिवस। 20 मार्च की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे और विश्व गौरैया डे मनाया जाता है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लग रहा हो, आपके लिए जानकारी का वीडियो है, तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपको जल्द ही इस चैनल के माध्यम से लूसेंट की जीके जीएस जो भी जितने भी टोटल क्वेश्चन होते हैं सभी क्वेश्चन आपको रिवाइज कराए जाएंगे और याद कराए जाएंगे। आप लाइव इस चैनल पर देख सकते हैं। आपको जब भी लाइव चलाया जाएगा उससे पहले आपको डेट और समय आपको बता दिया जाएगा कम्युनिटी पोस्ट में। तो चैनल को सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपको जैसे ही हम आप अपने चैनल पर, आपके चैनल पर हम वीडियो को डालेंगे या लाइव आएंगे तो आपको पता चल जाएगा नोटिफिकेशन के द्वारा। तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपका है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में साल 2022 के भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बने हैं? पहला ऑप्शन है रणवीर सिंह, दूसरा ऑप्शन है आपका विराट कोहली, तीसरा ऑप्शन है आपका शाहरुख खान, चौथा ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा रणवीर सिंह। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप देखिए क्या है, हाल ही में किस देश सऊदी अरब सऊदी ईरान संबंध सामान्यीकरण शांति समझौते की मध्यस्थता की है? तो आपका पहला ऑप्शन हो जाएगा भूटान, दूसरा हो जाएगा नेपाल, तीसरा हो जाएगा चीन, चौथा हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका चीन। चीन की राजधानी की बात करें तो चीन की राजधानी होती है आपका बीजिंग। अगर यहाँ के राष्ट्रपति की बात करें तो यहाँ पर शी जिनपिंग है। इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं चीन के बारे में। चीन की संसद ने नए प्रीमियर के रूप में ली कियांग के नामित किया है। चीन ने संचार उपग्रह झोंगसिंग 26 का प्रक्षेपण किया है। चीन ने अमेरिका में अपने दूत चीन गांग गंग गांग को नया विदेश मंत्री बनाया है। वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चीन शीर्ष पर रहा है। चीन ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है आपका, अगले क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है? कहा जा रहा है कि आपको बताना है किस देश के क्रिकेट आसिफ शेख 2022 Christopher Martin Jenkins spirit of cricket award से जीता है। आपका पहला ऑप्शन है बांग्लादेश, दूसरा ऑप्शन है आपका नेपाल, तीसरा ऑप्शन है आपका पाकिस्तान, चौथा ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका। पहला तो आपका राइट आंसर हो जाएगा नेपाल। नेपाल की।
नेपाल की राजधानी की बात करेंगे तो नेपाल की राजधानी होती है काठमांडू। अगर हम मुद्रा की बात करेंगे तो मुद्रा आपका होता है नेपाली रुपया। अब इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है? इम्पोर्टेंट पॉइंट में आप देख सकते हैं कि नेपाल के नए राष्ट्रपति जो हैं वो रामचंद्र पौडेल चुने गए हैं। नेपाल संयुक्त राष्ट्र के शांति निर्माण आयोग का सदस्य बना। सीईएससी राजीव कुमार को नेपाल के चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया गया। क्रिकेट, क्रिकेटर मनोज प्रभाकर को नेपाल क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है। भारत और नेपाल के बीच भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया है? पहला ऑप्शन है आपका जैसलमेर, दूसरा है कोलकाता, तीसरा है आपका रायबरेली, चौथा है आपका जयपुर। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका रायबरेली। अब देखिए यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट आपका कोई भी नहीं है इसमें। अगला क्वेश्चन है छठे नंबर का, हाल ही में 22 मार्च को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? पहला ऑप्शन है आपका बिहार, दूसरा है आपका उड़ीसा, तीसरा है आपका छत्तीसगढ़, चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बिहार। बिहार की राजधानी की बात करें हम तो पटना होती है। यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें तो नीतीश कुमार हो हैं। और यहाँ पर उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा की राजधानी होती है भुवनेश्वर, छत्तीसगढ़ की राजधानी होती है रायपुर। बिहार में सबसे कम साक्षरता दर है, ये आप सभी को पता है। रज, राजविंदर सिंह भट्टी को बिहार के डीजीपी के रूप में नियुक्त किया गया है। गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार के सारण में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा का अनावरण किया है। बिहार सरकार ने स्कूलों में अनिवार्य खेल पीरियड और नो बैग डे शुरू करने का फैसला किया है। अगला क्वेश्चन है आपका, आपको बताना है कि हाल ही में इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ के का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? पहला ऑप्शन है आपका मनमीत के नंदा, दूसरा है आपका ऑप्शन बॉम्बे जयश्री, तीसरा है ऑप्शन आपका रश्मि शुक्ला, चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा मन, मनमीत के नंदा। तो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं इसमें कुछ। कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में ललित कुमार गुप्ता को आपका नियुक्त किया गया है। ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया है। बीपीसीएल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक जी कृष्ण कुमार को नियुक्त किया गया है। टीसीएस का सीईओ के कृतिवासन को नियुक्त किया गया है। इस क्वेश्चन में हमने कई नियुक्तियां बता दी आपको। हाल ही में अर्णब बनर्जी को किस टायर कंपनी का सीईओ नियुक्त किया गया है? पहला ऑप्शन है आपका सीईएटी, दूसरा है ऑप्शन आपका एमआरएफ, तीसरा है आपका गुडईयर, चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सीईएनटी। अगला है क्वेश्चन, हाल ही में स्टारबक्स के नए सीईओ के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? तो आपका पहला ऑप्शन हो जाएगा पंकज गुप्ता, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा लक्ष्मण नरसिम्हन, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा ललित कुमार गुप्ता, चौथा ऑप्शन हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है आपका पंकज गुप्ता। अगला क्वेश्चन है आपका, आपको बताना है कि हाल ही में किस देश की संसद चुनाव से पहले भंग कर दी गई है? पहला आपका ऑप्शन डेनमार्क, दूसरा फिनलैंड, तीसरा थाईलैंड, चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डेनमार्क। हनीवेल ने सीईओ के रूप में विमल कपूर को नियुक्त किया है। पीएफआरडीए का अध्यक्ष दीपक मोहंती को नियुक्त किया गया। एलआईसी के प्रबंधक निदेशक के रूप में तबलेश पांडे के प्रम-, को प्रमोट किया गया। टेक महिंद्रा ने मोहित जोशी को एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया। सी चेंजेस क्लाइमेट के भारत के राजदूत के रूप में श्रेया घोडावत को नियुक्त किया गया है। एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन सिद्धार्थ मोहंती को नियुक्त किया गया है।
अगला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में कहाँ एशिया के सबसे बड़े चार मीटर लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का उद्घाटन किया गया है? तो पहला ऑप्शन है आपका राजस्थान, दूसरा है आपका ऑप्शन उत्तराखंड, तीसरा है आपका ऑप्शन मध्य प्रदेश, चौथा है ऑप्शन आपका इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। हाल ही में भारत और किस देश के बीच चौथी रक्षा सहयोग वार्ता आयोजित की गई है? पहला ऑप्शन आपका श्रीलंका, दूसरा ऑप्शन है आपका मालदीव, तीसरा है ऑप्शन आपका म्यांमार, चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा मालदीव। अगला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में पुरुष और महिलाओं के लिए चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप चैंपियनशिप कहाँ शुरू होगी? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा असम, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा आपका ओडिशा, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा आपका महाराष्ट्र, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा असम। असम की राजधानी होती है दिसपुर। वहाँ के मुख्यमंत्री हैं आपके सर्बानंद सोनोवाल। पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव असम में हुआ है। गुलाब चंद कटारिया ने असम के राज्यपाल के रूप में शपथ ली है। असम का डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया है। असम सरकार ने मटिया बाग हवा महल का अधिग्रहण किया। असम के मंत्रिमंडल ने सफ़ाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दे दी है। हाल ही में कहाँ ग्रेटर कम डांसिंग फाउंटेन का उद्घाटन किया गया? पहला ऑप्शन आपका श्रीनगर, दूसरा ऑप्शन आपका जापान, तीसरा है ऑप्शन हरिद्वार, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका श्रीनगर। अगला क्वेश्चन है आपका, लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किसने इंडियन वेल्स मास्टर का सिंगल्स टाइटल जीता है? इस क्वेश्चन को आपको बताना है कि राइट आंसर कौन सा है। पहला है आपका राफेल नडाल, दूसरा है आपका डेनियल मेदवेदेव, तीसरा है आपका कार्लोस अल्कराज, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो आपको इस क्वेश्चन में से बताना है आपको कि राइट आंसर कौन सा होगा। कमेंट बॉक्स में इसको आपको बताना है, तो इसे ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा।
मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।